Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम बात करते हैं NVS TGT syllabus के बारे में। इस वीडियो में आपको कंप्लीट सिलेबस मिल जाएगा और इस सिलेबस की जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो प्लीज़ आप टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लेना, because जो भी मुझे पीडीएफ्स अपलोड करनी होंगी, जो भी आप लोगों के साथ मैटर शेयर करना है, वो आपको टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगा, ठीक है। तो देखो सिलेबस में क्या-क्या चीज़ें हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरीके से आपको प्रिपरेशन करनी है अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो, और कौन-कौन सी बुक्स आपको इस एग्ज़ाम के लिए सजेस्ट कर, करूँगी मैं, ठीक है। तो वो नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, इसमें हम सिर्फ सिलेबस के बारे में बात कर लेते हैं। ये जो सिलेबस है वो ओल्ड सिलेबस है, मतलब टू ट्वेंटी नाइनटीन में जो एग्ज़ाम हुआ था उसके अकॉर्डिंग ये सिलेबस है। ऐसा हो सकता है कि वो जैसे उन्होंने एग्ज़ाम पैटर्न में चेंजेस किए हैं, मे बी सिलेबस में भी वो चेंजेस कर दें, हो सकता है ऐसा, ठीक है। बाकी देखते हैं आगे क्या होगा, नोटिफिकेशन वगैरह क्या आते हैं तो उसके हिसाब से, ठीक है। ये मैं प्रीवियस ईयर का सिलेबस बता रही हूँ, आप इसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन अपनी शुरू कर सकते हो, क्योंकि एक दो महीने बाद ही इसका एग्ज़ाम हो जाता है, ये ज़्यादा टाइम नहीं देता है। तीन महीने के अंदर आपका एग्ज़ाम हो सकता है मेरे हिसाब से, ठीक है। तो अगर आप पहले से प्रिपेयर कर रहे हो तो काफ़ी अच्छी बात है, ठीक। देखो रियल नंबर दूसरा टॉपिक आता है इसमें, elementary number theory. Number theory आपको आनी चाहिए। तीसरा टॉपिक आता है मैट्रिसेस। मैट्रिसेस तो मैंने ऑलरेडी कंप्लीट यूट्यूब पर करा रखा है, आप जाकर के प्लेलिस्ट में चेक करोगे तो वहाँ पर आपको मैट्रिसेस कंप्लीट मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका पॉलिनोमियल्स, ये भी अपने आप में काफ़ी बड़ा टॉपिक हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक आता है linear equation in one variable, one and two variable, दोनों वेरिएबल्स में हमें लीनियर इक्वेशन पढ़नी है, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक हमारा ये हो गया। उसके बाद आता है pair of linear equation in two variables. अभी मैं मेन मेन टॉपिक्स बता रही हूँ, उसके बाद हम डिटेल में इन टॉपिक्स के बारे में जानेंगे। फिर आता है आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है। फिर अर्थमेटिक प्रोग्रेशन यानी एपी, फिर इनइक्वालिटीज, फिर आता है कॉम्बिनेट्रिक्स। ये टॉपिक थोड़ा सा अलग है, कॉम्बिनेट्रिक्स, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है आपका कैलकुलस।
Coordinate geometry, coordinate geometry तो हर एक एग्जाम में आता ही आता है, ठीक है। एरिया एंड वॉल्यूम इधर लिख देती हूँ, area and volume, trigonometry, statistics and probability. तो ये सारे जो टॉपिक्स हैं वो आपके इस एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं ओल्ड पैटर्न के हिसाब से, ठीक है। अब मे भी वो सिलेबस में थोड़ा बहुत चेंज कर दें क्योंकि उन्होंने नई चीज़ें ऐड की हैं इस बारी, ठीक है। तो देखो रियल नंबर अगर आप पढ़ते हो तो रियल नंबर में क्या क्या आएगा। रियल नंबर में आपको रिप्रेजेंटेशन ऑफ नेचुरल नंबर्स पता होना चाहिए, ठीक है। Integers, rational numbers, number line पर कैसे दिखा सकते हो वो पता होना चाहिए। Representation of terminating and non terminating recurring decimal, ये एक ऐसा टॉपिक है जिससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था last time. Terminating and non terminating recurring decimal on the number line through successive magnification, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। Rational numbers as recurring and terminating decimals, ये टर्मिनेटिंग नॉन टर्मिनेटिंग वाला टॉपिक तो ऐसा है जो आपको करना ही करना है। Example of recurring and non terminating decimals, वही बात हो गई, ये तो एक ही टॉपिक है। Existence of non rational numbers, मतलब इररेशनल नंबर्स के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। Their representation on the number line, number line के ऊपर आपको रिप्रेजेंटेशन पता होना ना होना उतना मैटर नहीं करेगा क्योंकि एग्जाम में उस टाइप का क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, ठीक। Explaining that every real number is represented by a unique point on the number line and conversely every point on the number line represent a unique real number. तो इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है कि आपको रियल नंबर्स, नेचुरल नंबर्स, जितने भी टाइप के नंबर्स होते हैं सबके बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए। और टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग एक ही टॉपिक है जिससे यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था लास्ट टाइम, बाकी इसमें कोई खास ऐसा टॉपिक है नहीं, ठीक है। अगर आप टर्मिनेटिंग नॉन टर्मिनेटिंग पढ़ोगे तो उसमें आपका रैशनल इरेशनल डिफरेंस कैसे है वो सब आपको चीज़ें खुद ही समझ आ जाएंगी, ठीक है। फिर इसके बाद इसमें आता है इसी टॉपिक में law of exponent with integral powers, वही बात जैसे हम ये चीज़ें पढ़ते थे, ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन, ए की पावर एम अपॉन ए की पावर एन, ये सब फॉर्मूले जो होते हैं सिंपल से जो ये लॉजिक्स हैं वो हमें आने चाहिए, ठीक है। Rational exponent with positive real basis, rationalisation of real number, जो भी रियल नंबर होते हैं उनका रैशनलाइजेशन, जैसे हमें कहते हैं one upon root two minus one, तो इसका रैशनलाइजेशन कैसे करते थे, इस तरीके से करते थे, तो वो चीज़ें हमें आनी चाहिए, उनका यूज़ हो सकता है, ठीक है। यूक्लिड डिवीज़न लेमा एक डिवीज़न एल्गोरिथम है, वो भी हमें आनी चाहिए, ठीक है। Fundamental theorem of arithmetic, expansions of rational number in term of, ये वही हो गया टर्मिनेटिंग नॉन टर्मिनेटिंग, ठीक है। तो इसमें सिर्फ आपको दो चार चीज़ें अगर आप करते हो, टर्मिनेटिंग नॉन टर्मिनेटिंग, पूरा नंबर्स का जो कुछ भी सेट वगैरह होता है वो सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है।
और एक यूक्लिड डिवीजन लेमा, ये आपको पता होनी चाहिए, उससे रिलेटेड भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है। डिवीजन एल्गोरिथम का हो या फिर, अ, यूक्लिड डिवीजन लेमा, इससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। Then आते हैं एलिमेंट्री नंबर थ्योरी, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, एक दो, ठीक है। इसमें कुछ अलग-अलग टाइप के, एक तो है पियानोज एग्जाम, ठीक है। अभी मैं इसको एक बार रफ कर देती हूँ ताकि मैं पर्टिकुलर टॉपिक को डिटेल में बता सकूँ। पियानोज एग्जाम, ठीक। दूसरा आता है इसमें प्रिंसिपल ऑफ इंडक्शन, ठीक है, principle of induction, first principle, second principle, third principle, ठीक है। बेसिस रिप्रेजेंटेशन थ्योरम, बेसिस, इसमें कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो आपने इलेवन ट्वेल्थ तक शायद नहीं पढ़ी होंगी, ठीक है। तो बेसिस रिप्रेजेंटेशन थ्योरम, थ्योरम्स है इसमें बेसिकली, वो थ्योरम्स हमको आनी चाहिए। ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन, इस टाइप का फंक्शन हमने पढ़ा है बहुत बारी, जो वीडियोस चल रही हैं रेगुलर जो आ रही हैं रात को आठ बजे, उनमें मैंने ये चीज़ बहुत अच्छे से बताई है। टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी, डिविजिबिलिटी की किसी नंबर से कोई भी नंबर कैसे डिवाइड होता है कैसे नहीं होता है। अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो ये वीडियो आपको हेल्पफुल होगी ज़रूर, ठीक है। डिविजिबिलिटी में कि कोई नंबर टू से डिवाइड कब होगा, फोर से कब होगा, थ्री से कब होता है, नाइन से कब होता है, इलेवन से कब होता है। तो हम डायरेक्ट कुछ रूल्स होते हैं उनके अकॉर्डिंग डायरेक्ट बता पाते हैं कि अगर मुझे इलेवन से किसी नंबर को डिवाइड करना है, चाहे मुझे कितना भी बड़ा नंबर दे दिया जाए, ये नंबर दे दिया तो मुझे चेक करना है ये फाइव से डिवाइड होता है नहीं होता, तो मुझे पता है लास्ट में अगर फाइव आता है तो फाइव से डिवाइड होगा। तो ये सारे ऐसे छोटे-छोटे डिविजिबिलिटी के रूल्स होते हैं जो हमें पता होना चाहिए, ठीक है। तो डिविजिबिलिटी का टॉपिक भी इसके अंदर आता है जिससे अच्छा खासा क्वेश्चन आता है, ठीक है। यूक्लिड्स एल्गोरिथम, ये वाले टॉपिक से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Unique factorisation theorem, next topic आता है congruence, Chinese remainder theorem. Remainder theorem भी एक ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो रिमाइंडर थ्योरम बहुत अच्छे से करना, चाहे उसमें कितनी भी रिमाइंडर थ्योरम आए, चाइनीज रिमाइंडर थ्योरम या बहुत सारी अलग-अलग भी आती हैं, वो सब आपको आनी चाहिए। Sum of divisors of a number, Sum of divisors of a number. Euler totient, Euler's totient की अगर हम बात करें तो जो हम रिमाइंडर थ्योरम यूज़ कर, करते हैं, रिमाइंडर निकालने में आइलर, आइलर्स टोशेंट हमारी हेल्प करता है, ठीक है। Euler's totient function, theorems of Fermat and Wilson, एक फर्मेट हुआ एक विल्सन, ये सारी थ्योरम्स, ये सब जो है ये, ये और ये, ये रिमाइंडर थ्योरम में ही आपका सारा का सारा आ जाएगा, क्योंकि रिमाइंडर निकालने में ही ये सब चीज़ें हमें हेल्प करती हैं, ठीक है। तो एक तो टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग, एक रिमाइंडर थ्योरम, एक यूक्लिड करके जो भी मिल रहा है वो सब कुछ, यूक्लिड एल्गो, ठीक है, या फिर जो कुछ भी आपको मिल रहा है यूक्लिड करके वो इंपॉर्टेंट है, जो कि पहले पूछे जा चुके हैं, मैं वो टॉपिक्स यहाँ पर बता रही हूँ, ठीक है। अब देखते हैं एलिमेंट्री नंबर थ्योरी हो गया। उसके बाद आता है आपका मैट्रिसेस। मैट्रिसेस में क्या है, R one, R two, R three as vector space, ठीक है। ये वेक्टर स्पेसेस मैंने यूट्यूब पर नहीं करा रखे हैं। Over R and concept of R की power N, sorry R N, not R की पावर एन, ठीक है। तो इसमें क्या है, मैट्रिसेस में हमें वेक्टर स्पेस, जो कि लीनियर अलजेब्रा का थोड़ा सा टॉपिक है, ये, ये लीनियर अलजेब्रा में आपको मिल जाएगा। स्टैंडर्ड बेसिस, ये भी आपको लीनियर अलजेब्रा में मिल जाएगा। Linear independence, linearly, linear independence and linear dependence, ये भी आपको लीनियर अलजेब्रा में ही मिलेगा। सब स्पेसेस ऑफ are to के जितने भी सब स्पेसेस होते हैं वो, आर थ्री के भी जितने भी सब स्पेसेस होते हैं वो। फिर एक नए नए टॉपिक हैं ये ट्रांसलेशन, जिनसे पहले मैंने एग्जाम में क्वेश्चन तो नहीं देखा है। Dilation, rotation, reflection of a point, reflection in a point, line and plane, ठीक है, ये टॉपिक हुए इसी में ही और इसमें ही आगे ये थोड़े से जो टॉपिक्स हैं वो लीनियर अलजेब्रा में आपको मिल जाएंगे अगर आपने बीएससी में लीनियर अलजेब्रा पढ़ा होगा तो, ठीक है। Matrix form of basic geometric transformation, interpretation of eigen values, eigen values वगैरह आपको मैट्रिसेस में मिलेगा। बहुत छोटी छोटी कॉन्सेप्ट होते हैं, उनके ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। Eigen values, eigen vectors, PDF आपको इसकी टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और मैट्रिसेस हो गई इन डायगोनल फॉर्म, यानी डायगोनल मैट्रिक्स हो गया, बहुत सारी मिल जाएंगी ये भी, ठीक है। फिर डायगोनल मैट्रिक्स को reduction to diagonal form up to matrix of order 3, ठीक। और computation of matrix inverses, matrix के जो इन्वर्स निकाले जाते हैं वो, रैंक कैसे निकालते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है रैंक। और इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है solution of a system of Linear equation using matrices, ये आपको मिल जाएंगे। तो मैट्रिक्स के अंदर हमारा लीनियर अलजेब्रा के कुछ टॉपिक्स हैं, कुछ आपको मैट्रिक्स में ये सब मिल जाएगा, ठीक है। आइगन वैल्यू इंपॉर्टेंट है, आइगन वेक्टर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक आता है पॉलिनोमियल्स। अगर आप टेंथ ट्वेल्थ तक अपने अच्छे से पढ़ा हुआ है, मतलब टेंथ वाला ज़्यादा पोर्शन है ये, अगर आपने अच्छे से पढ़ा हुआ है तो पॉलिनोमियल आप बहुत अच्छे से कवर कर लोगे। पॉलिनोमियल की डेफिनेशन इन वन वेरिएबल, इसके कोफिशिएंट्स, ठीक है, एग्जाम्पल्स, इसके काउंटर एग्जाम्पल्स, इसकी जो टर्म्स होती हैं वो, ज़ीरो पॉलिनोमियल क्या होता है, शॉर्ट में मैं लिख रही हूँ, डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल हमें बताना होगा, ठीक है, कोई पॉलिनोमियल है उसकी डिग्री क्या होगी, constant linear polynomial, constant polynomial, linear polynomial, zero polynomial, quadratic polynomial जिसमें हाईएस्ट पावर टू मिल जाती है वेरिएबल की, क्यूबिक पॉलिनोमियल जिसमें थ्री पावर मिलती है, मोनोमियल्स जिसमें एक ही टर्म होती है, बाइनोमियल्स जिसमें दो टर्म होती हैं, ठीक है, ट्राइनोमियल्स जिसमें तीन होंगी, फैक्टर्स हो गए इसके, मल्टीपल्स हो जाएंगे इसमें, ठीक है। ये सारा टेंथ ट्वेल्थ टेंथ तक आपको बहुत अच्छे से मिल जाएगा। Zeros and roots of a polynomial, या तो ज़ीरोज़ या फिर रूट्स किसी भी पॉलिनोमियल के या फिर इक्वेशन के। पॉलिनोमियल के ज़ीरो होते हैं, इक्वेशन के लिए कहोगे तो रूट्स कहे जाते हैं, ठीक है। रिमाइंडर थ्योरम वही, वहाँ पर तो रिमाइंडर थ्योरम जो चलेगी वो नंबर्स पे चलेगी। जैसे मैं कहूँ टू की पावर थ्री है, इसे मैंने कहा सेवन से डिवाइड करने पर रिमाइंडर कितना आएगा, ठीक है, वहाँ पे तो इस टाइप के क्वेश्चन है। इसमें अलजेब्रा वाले क्वेश्चन होंगे, कहेगा x square plus two x plus eighteen को मैंने एक्स माइनस टू से अगर डिवाइड किया है तो रिमाइंडर कितना आएगा, तो उस टाइप से बेस्ड थ्योरम्स है। एक चैनल पर भी मैंने इसकी वीडियो बना रखी है, ठीक है, तो वो भी आप देख सकते हो, ठीक है। इसमें भी रिमाइंडर थ्योरम आएगी, statement and proof of remainder theorem का ही एक पार्ट और हो जाता है फैक्टर थ्योरम, ठीक है। जब रिमाइंडर ज़ीरो हो जाता है तो रिमाइंडर थ्योरम का ही नाम फैक्टर थ्योरम कर देते हैं। अगर रिमाइंडर मिल रहा है तो ठीक है, नहीं रिमाइंडर मिलता मतलब रिमाइंडर ज़ीरो मिलता है तो वहीं पर हम उसे फैक्टर थ्योरम कह देते हैं। बात वही है, सेम चीज़ें करनी है। फिर आता है आपका एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, आइडेंटिटीज़। आइडेंटिटीज़ का मतलब है वही जो बचपन में फॉर्मूले पढ़े थे, ए प्लस बी का whole square, A minus B का whole square, A square minus B square, A plus B का होल क्यूब, ए माइनस बी का होल क्यूब, वो सारी चीज़ें इसमें आ जाएंगी।
उन पर क्वेश्चन बना दिए जाते हैं। And their use in factorization, polynomial को फैक्टराइज जब करते हैं तो इनका यूज़ आएगा आइडेंटिटीज़ का। Simple expression reducible to these polynomial, simple expression होंगे जो हमें पॉलिनोमियल्स में चेंज करने होंगे। तो ये सारा जो पोर्शन है, अगर आप टेंथ क्लास तक की नाइन्थ और टेंथ की बुक अच्छे से करते हो, साइड बुक्स ले लो कोई भी, उनसे अच्छे से करो, NCERTs पढ़ो, तो वहाँ से ये चीज़ें कवर हो जाएंगी, ठीक है। अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो ये वीडियो आपको ज़रूर हेल्पफुल होगी, और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना, ठीक है। लीनियर इक्वेशन नेक्स्ट टॉपिक है, linear equation in two variables. अब जो लीनियर इक्वेशन है वो टू वेरिएबल्स में है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, इसमें मेनली आपको सॉल्यूशंस करने होते हैं, ठीक है। सॉल्यूशंस किस तरीके से वो देखना है। Two variable has infinitely many solution and justify their being written as ordered pair of real numbers, algebraic and graphical solution. इसमें कुछ नहीं होता, लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल, जैसे मैं कह दूं x plus y is equals to two, two x plus three y is equals to three, तो ये जो है लीनियर इक्वेशंस हैं, इनको सॉल्व करना है। चाहे आप सिंपली सॉल्व करके इनकी वैल्यूज़ निकालो, जब इनको दोनों को सॉल्व करोगे तो एक्स और वाई की कुछ कुछ वैल्यूज़ आएंगी, उनको फिर इस तरीके से रख दिया जाता है, इसको ही हम ऑर्डर्ड पेयर कहते हैं। और यही क्या हो जाता है, इन दोनों का सॉल्यूशन हो जाता है। तो यही चीज़ें वो पूछ रहा है, कब इनफाइनाइट सॉल्यूशन होते हैं। अगर मैं आपको दो इक्वेशन दूँ, कब उनके इनफाइनाइट सॉल्यूशन होंगे, कब उनका यूनिक मतलब सिर्फ एक ही सॉल्यूशन होगा, कब उनके कोई भी सॉल्यूशन नहीं मिलेगा। तो वो सारी चीज़ें हमें linear equation in two variables में देखनी है, ठीक है। फिर आता है linear equation in one variable. Linear equation in one variable की बात अगर हम करें, सॉरी, फिर आता है pair of linear equation in two variable, जो कि मैंने अभी अभी बताया वो pair of linear equation in two variable में ही था, ठीक है। Linear equation in one variable, linear equation in two variable, बातें सेम ही है, दोनों चीज़ें टॉपिक एक में ही कवर हो जाएगा पूरा का पूरा अगर आप पढ़ोगे ध्यान से तो, ठीक है। अगर आपसे कहता है linear equation in two variable, तो सिर्फ आपको एक इक्वेशन के बारे में चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है, उसका ग्राफिकल सॉल्यूशन एंड ऑल जो कुछ भी उसके अंदर आता है। पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन जो जो अभी मैंने बताया कि एक इक्वेशन ये है, दूसरी इक्वेशन हमने ये बना ली है, और इन दोनों को सॉल्व करके कब सॉल्यूशंस कितने कितने हो सकते हैं। तो मेनली इनके सॉल्यूशंस के बारे में हमें पता होना चाहिए कि कब इनके इनफाइनाइट सॉल्यूशन है, कब इनका एक सॉल्यूशन है, कब इनके बहुत सा एक भी सॉल्यूशन नहीं है। तो वो पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन में आ जाएगा, ठीक है। दोनों टॉपिक सेम ही है, linear equation in two variable, pair of linear equation in two variables, ठीक है।
इनका ग्राफिकल या फिर ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन भी आपको आना चाहिए, ठीक है। कंसिस्टेंसी इनकंसिस्टेंसी, इसका मतलब यही है कि सॉल्यूशन है या नहीं है। कंसिस्टेंसी इनकंसिस्टेंसी का मतलब है सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन नहीं है, वो चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। Algebraic conditions for number of solutions, अगर आप नंबर ऑफ सॉल्यूशंस निकालते हो, मैंने कहा कि इन दोनों इक्वेशन का कोई भी सॉल्यूशन नहीं है तो उसकी कोई अलजेब्रिक कंडीशन होगी, वो हमें बताना होगा, ठीक है। इस तरीके से कुछ क्वेश्चंस देंगे वो सॉल्यूशन के ऊपर ही कि कितने सॉल्यूशन होते हैं, तीन केसेस होते हैं, उन्हीं तीनों के ऊपर क्वेश्चंस बनाया जा सकता है। दो इक्वेशंस को आप कैसे सॉल्व करते हैं, क्लास नाइन्थ में आपने पढ़ा होगा कि एक तो मेथड होता है सब्सटीट्यूशन मेथड, दूसरा होता है एलिमिनेशन मेथड, तीसरा होता है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। तो आपको मेनली इक्वेशन सॉल्व करनी आनी चाहिए, मल्टीप्लिकेशन मेथड, ठीक है। ये तीनों मेथड्स आपको आने चाहिए दो इक्वेशंस को सॉल्व करने के लिए जब वो लीनियर फॉर्म में होती हैं। तो इसके बाद जो आपका टॉपिक आता है वो आता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन। क्वाड्रेटिक इक्वेशन इसमें क्या होगा, जैसे मैंने कहा x square plus two x plus four, ये कोई मुझे इक्वेशन दे दी गई है तो क्वाड्रेटिक है क्योंकि इसमें सिर्फ एक ही वेरिएबल है, ये इन वन वेरिएबल है, ठीक है। तो एक ही वेरिएबल में हाईएस्ट पावर क्योंकि इसकी टू दी गई है तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। इसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें होती हैं, इसका सॉल्यूशन कैसे निकालोगे, इसके जो रूट्स हैं वो रियल हैं, इमेजनरी हैं या फिर बराबर हैं, तो वो सारी चीज़ें हमें देखनी पड़ती हैं। एक तो हम इसको फैक्टर करके भी सॉल्व कर सकते हैं, तो फैक्टराइजेशन भी हमें आना चाहिए। दूसरा मेथड होता है इसमें कंप्लीटिंग द स्क्वायर, वो भी हमें आना चाहिए, क्योंकि ये दोनों चीज़ें भले ही हमसे डायरेक्ट इन पे क्वेश्चन ना पूछा जाए, लेकिन इन दोनों का यूज़ होगा जब आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे, ठीक है। बाकी इन दोनों पे डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ठीक है। क्वाड्रेटिक फार्मूला इसमें एक आ जाता है, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में क्वाड्रेटिक फार्मूला होता है minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a x की वैल्यूज़ ये आती हैं। अगर a x square plus b x plus c हमारी कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है तो रूट्स इस तरीके से हम निकाल लेते हैं, तो ये क्वाड्रेटिक फार्मूला हो गया। फिर इसी के ऊपर ये होता है डिस्क्रिमिनेंट, इसी के ऊपर ये तीनों चीज़ें कि सॉल्यूशन जो होंगे, मतलब जो हमारे रूट्स होंगे रियल इमेजिनरी इक्वल क्या क्या होंगे, डिस्क्रिमिनेंट यानी b square minus four a c के ऊपर ही डिपेंड करता है। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आपको पता होना चाहिए कि sum of roots, product of roots, वो सब चीज़ें क्या होती हैं वो सब पता होना चाहिए। Nature, discriminant and nature of roots मैंने बता दिया अपने हिसाब से, अलग से लिखना चाहो तो discriminant and nature of roots मतलब रियल है, इमेजिनरी है, इक्वल है, क्या है, डिस्क्रिमिनेंट वही b square minus four a c, ठीक है। उसके बाद आता है ए पी। ए पी में आपको कुछ नहीं, सिंपल आपको दो ही फॉर्मूले होते हैं, a n equal to a plus n minus one into d. दूसरा फॉर्मूला सम होता है a plus N upon two into two a plus n minus one into d. तो दूसरा ये दो फॉर्मूले अगर आपको आते हैं, इनका एप्लीकेशन अगर आपको आता है तो एपी वहीं पे ख़त्म है, ठीक है। एपी में कुछ ज़्यादा हमें करना नहीं होता है। उसके बाद आता है इनइक्वालिटीज़। इनइक्वालिटीज़ इसके लिए पर्टिकुलर एक बुक मैं बताऊंगी, अभी मुझे उसका नाम ध्यान नहीं है, तो जब मैं बुक्स वाली वीडियो बताऊंगी तो उसमें पर्टिकुलर एक तो इनइक्वालिटी, एक कॉम्बिनेट्रिक्स, इन दोनों टॉपिक्स के लिए मैं आपको बुक बताऊंगी, आप वहां से इन्हें फॉलो कर सकते हो। इनइक्वालिटी थोड़ा बहुत आपको NCERT में मिल जाएगा, थोड़ा बहुत आप अगर आप साइड बुक्स लोगे तो उसमें भी आपको इनइक्वालिटीज़ मिल जाएंगी अच्छे से, ठीक है। बट कॉम्बिनेट्रिक्स आपको नहीं मिलेगा, उसके लिए मैं पर्टिकुलर एक बुक बता दूंगी, उसमें ये भी मिल जाएगा आपको, ठीक है। और टॉपिक्स भी मिल सकते हैं, बट ये दो टॉपिक्स करने के लिए आप उस बुक को प्रेफर कर सकते हो। ये तो साइड बुक्स में बहुत मिल जाएगा, उसकी दिक्कत तो है नहीं, इसकी थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसमें आता है आपका एलिमेंट्री इनइक्वालिटीज़, एब्सोल्यूट वैल्यू, मतलब मॉड में जो कुछ भी होगा, मॉड एक्स मॉड, इस टाइप से कुछ हमारे पास इनइक्वालिटीज़ होती हैं। Inequality of means, Cauchy Schwarz inequality, Scheffé by Scheffé inequality, दो इंपॉर्टेंट है, Cauchy Schwarz inequality, Scheffé by Scheffé inequality, ठीक है, वो दोनों नाम से हैं तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। इसमें आता है principle of inclusion and exclusion, pigeon hole principle, recurrence relation, binomial coefficient, ये चीज़ें इसमें हैं टॉपिक में। एक और है principle of inclusion and exclusion, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम कैलकुलस पे। अगर हमें कैलकुलस पढ़ना है तो हमें क्या-क्या पता होना चाहिए। कैलकुलस में सेट, कंप्लीट थ्योरी सेट की, फंक्शंस, उनके ग्राफ्स, ठीक है, जैसे कि आपका पॉलिनोमियल हो गया एक function, function and their graph के अंदर है polynomial, sine function, cosine function, इनके ग्राफ्स आपको पता होना चाहिए। एक्सपोनेंशियल मतलब ई की पावर एक्स टाइप का जो भी फंक्शन होता है वो वाले फंक्शन, लॉग वाले function, logarithmic function, step function, limits and continuity, ठीक है, यहाँ तक तो आ गया इसके अंदर। लिमिट्स एंड कंटिन्यूटी ये आप लोगों ने पढ़ा ही होगा। डिफ्रेंशिएशन इजी टॉपिक है। मेथड्स ऑफ डिफ्रेंशिएशन, डिफ्रेंशिएशन में क्या क्या होता है, एक तो चेन रूल होता है, कुछ इसके फॉर्मूले होते हैं, ठीक है, एक प्रोडक्ट रूल होता है डिफ्रेंशिएशन का, एक कोशेंट रूल होता है जब दो फंक्शंस डिवाइड में होते हैं, chain rule, product rule, quotient rule और फॉर्मूले जो इसके होते हैं वो सब आपको पता होने चाहिए। फिर डिफ्रेंशिएशन में फर्स्ट डेरिवेटिव हो गया, सेकंड डेरिवेटिव भी आपको आना चाहिए कि सेकंड टाइम डिफ्रेंशिएशन हम कैसे करते हैं, ठीक है। Integration as reverse process of, फिर आपको इंटीग्रेशन भी आना चाहिए, इंटीग्रेशन के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, डिफ्रेंशिएशन के भी इजी से क्वेश्चन आ जाते हैं जो NCERT से ही आपको मिल सकते हैं, ठीक है। इन दोनों को करने के लिए सबसे पहले आपको NCERT ही प्रीफर करनी चाहिए, बाद में आपको कोई भी साइड बुक आप ले सकते हो। Integral of functions mention introduced above, integration differentiation mainly बात इसमें ये कही गई है टॉपिक में, ठीक है।
जो भी यहाँ पर फंक्शन बताएं उनके आपको ग्राफ पता होना चाहिए। फिर आता है यूक्लिडियन, यूक्लिडियन ज्योमेट्री। इसमें आपके कुछ रूल्स आए, एग्जाम्स आएंगे, कुछ पोस्टुलेट्स आएंगे, कुछ नियम मतलब कुछ थ्योरम्स आएंगी, वो आपको देखनी है। इसमें इंपॉर्टेंट यही चीज़ें होती हैं, ठीक है। Five postulates and Euclid equivalent version of fifth postulate, relationship between exam and theorem, theorems and line and angle. अब यहाँ पर ज्योमेट्री शुरू हो जाती है। स्टार्टिंग में तो थ्योरेटिकल पोर्शन है थोड़ा सा, ठीक है। Line and angles, triangle, quadrilateral, theorems on area of parallelogram and triangle, मतलब जो हम ज्योमेट्री पढ़ते हैं वो वाला पोर्शन इसके अंदर सारा आएगा। सर्कल हो गया, सर्कल के ऊपर थ्योरम्स हो जाएंगी, वो हो जाएंगी, सिमिलर ट्रायंगल्स हो जाएंगे आपके, सिमिलर ट्रायंगल बेस्ड थ्योरम हो जाएगी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है। कंस्ट्रक्शंस करो या ना करो, पेपर में तो कंस्ट्रक्शन वो देने से रहा, ठीक है। इसमें दे रखा है सेवा थ्योरम, मेला, मेनालस थ्योरम, ये अलग है, नाम से है तो इंपॉर्टेंट है। Menelaus theorem, nine point circle आपको पता होना चाहिए, नाइन पॉइंट सर्कल क्या होता है। Simpson, Simpson line, Simpson line, centre of similitude of two circles, Lehmus, Lehmus, Steiner theorem, Ptolemy theorem. तो ये कुछ नाम से है, इंटरनेट पे सर्च करो, इन्हें आप पढ़ सकते हो ऐसे ही, ठीक है, अगर आप चाहो तो। Because वरना इसके लिए कोई पर्टिकुलर बुक तो ऐसे शायद मिल पाए या ना मिल पाए, देखना पड़ेगा मुझे भी, ठीक है। फिर आता है आपका topic coordinate geometry. Coordinate geometry आपका नाइन्थ, सॉरी मतलब नाइन टू ट्वेल्थ के बीच में आपको मिल जाएगा, ठीक है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में सबसे पहला आपका Cartesian plane, coordinates of a point, coordinates of a point, ठीक है। डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स, ये फॉर्मूला पढ़ा होगा, under root x one minus x two का होल स्क्वायर या x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ये फॉर्मूला पढ़ा होगा आप लोगों ने, वही है डिस्टेंस फॉर्मूला, ठीक है। और सेक्शन फॉर्मूला एक, और एरिया, मतलब नाइन्थ और टेंथ की ट्रिग्नोमेट्री बहुत है, सॉरी नाइन्थ और टेंथ की कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री बहुत है इसे करने के लिए, ठीक है। फिर आता है आपका area and volume. Area and volume की बात करें तो उसमें ट्रायंगल का एरिया, एक हीरोन्स फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ा होगा, उसके एप्लीकेशन किसी भी क्वाड्रिलेटरल का एरिया फाइंड करने में हीरोन्स फॉर्मूला ट्रायंगल के लिए यूज़ होता है। तो किसी भी क्वाड्रिलेटरल का एरिया अगर निकालना होता है तो इसका हम यूज़ कर सकते हैं, ऐसे करके दो ट्रायंगल बना करके दोनों का अलग अलग एरिया निकाल करके ऐड कर सकते हैं, ठीक है। फिर सरफेस एरिया हो गया, और वॉल्यूम हो गया किस किस का, क्यूब, क्यूबॉइड्स, स्फेयर्स, इसमें हेमिस्फेयर भी आएगा, सिलेंडर एंड कोन, ठीक है। फ्रस्टम ऑफ कोन का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है फ्रस्टम ऑफ कोन, ठीक। एरिया ऑफ सर्कल इसी के अंदर है, area of circle, area of sectors and segments, ठीक है। जैसे हमने ये सर्कल बनाया है तो उसके अंदर ये हमारा हो जाएगा सेक्टर, ये माइनर सेक्टर, ये मेजर सेक्टर, इनका एरिया कैसे निकालते हैं। अगर ऐसे कोई लाइन बना दी जाए सर्कल में तो ये सेगमेंट हो जाता है, माइनर सेगमेंट, ये मेजर सेगमेंट, तो इनका एरिया हमें कैसे निकालना होता है वो हम लोगों ने देखना है, ठीक है। इसके बाद आता है आपके पास trigonometry class tenth NCERT side books बहुत हैं ट्रिग्नोमेट्री के टॉपिक्स के लिए। इसमें वही है right angle triangle, relationship between ratios, trigonometric ratios, trigonometric identities, वही sine square plus cos square equal to one, one plus tan square equal to sec square theta, one plus cot square theta equal to cosec square theta, वो तीनों ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज हो गई, ठीक है। Ratio of complementary angles, height and distance, ठीक है। आगे आता है आपके पास स्टैटिस्टिक्स, स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी, ये दो टॉपिक और हुए, ठीक है। स्टैटिस्टिक्स में आपके पास collection of data, presentation of data, tabular form, उनकी जो टेबल बना करके हम लिखते हैं, group data, ungroup data, bar graph, histogram, frequency polygons, qualitative analysis of data, to choose the correct form of presentation form for the collected data, mean, median important है इसमें सबसे ज़्यादा, mode of ungrouped data, mean, median, grouped data, mean, median और मोड, अनग्रुप डाटा हो या ग्रुप डाटा हो, दोनों के लिए। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी ग्राफ, ये भी इंपॉर्टेंट है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी आनी चाहिए, ठीक है, वो क्वेश्चन को करने में यूज़ होती है। नेक्स्ट है प्रोबेबिलिटी में आप देख सकते हो कि एलिमेंट्री प्रोबेबिलिटी, ठीक है, बेसिक लॉज उसके आपको आने चाहिए, discrete and continuous random variable, mathematical expectation, mean and variance बहुत इंपॉर्टेंट है प्रोबेबिलिटी में, mean and variance of binomial, Poisson and normal distribution, sample mean and sampling variance, hypothesis testing using standard normal variate, curve fitting, correlation, regression. तो ये रिग्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, रिग्रेशन से एग्जाम में क्वेश्चन आ रखा है, ठीक है। तो ये हो गए हमारा सारा का सारा मैथ्स का सिलेबस जो कि सिर्फ टीजीटी एग्जाम के लिए है। जो जो चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट थी वो भी मैंने आपको बता दी। हमारे लिए ज़रूरी नहीं है कि हम सिलेबस को कंप्लीट करें, एग्ज़ाम को अगर क्रैक करना है तो हमारे लिए ये ज़रूरी नहीं है कि हम सिलेबस करें पूरा का पूरा, then हम प्रैक्टिस उठा के बैठें, ऐसा नहीं करना है बिल्कुल भी। सबसे पहले आप प्रीवियस ईयर पेपर देख लो, ऑलरेडी मैंने चैनल पर शेयर कर दिया है, ज्वाइन कर लेना Telegram channel. Previous year paper देखो, उसको एनालाइज करो, अपना अपना लेवल चेक करो कि आप कितना टाइम आपको लगेगा तैयारी करने में, ठीक है। पहले प्रीवियस ईयर ट्राई कर लो एक बार।
कोई दस क्वेश्चन कर पाएगा उसमें से, कोई पचास कर पाएगा और कोई उसमें से सेवेंटी टू एट्टी क्वेश्चन कर पाएगा, मतलब अच्छे क्वेश्चन अटैम्प्ट कर लेगा। तो वो उनकी नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप इतने क्वेश्चन अटैम्प्ट कर रहे हो तो आपको बहुत कुछ पढ़ना पड़ेगा, अगर इतने क्वेश्चन अटैम्प्ट कर रहे हो तो आपको थोड़ा बहुत ही पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि उसमें से आधे टॉपिक्स तो आपके क्लियर हैं ऑलरेडी। तो अपना पहले लेवल चेक करो कि आपको शुरुआत कहाँ से करनी है। अगर आपको बिल्कुल ज़ीरो से शुरुआत करनी है तो कम से कम आपको चार से पाँच महीने कम से कम चाहिए, वो भी तब जब आप प्रॉपर तैयारी करो, दिन के छः घंटे तो दो ही दो पढ़ाई में, ठीक है, तब जा कर के यहाँ से। और इस वाले जो भी ऐसे स्टूडेंट्स हैं उनको तो तैयारी तब से ही शुरू कर देनी चाहिए जब तक नोटिफिकेशन नहीं भी आया होता है, क्योंकि हमें नहीं पता नोटिफिकेशन कब आ जाए। हंड्रेड डेज़ पहले मैंने एक वीडियो, हंड्रेड डेज़ पहले मतलब काफ़ी दिन पहले मुझे न्यूज़ में मिला था कि हंड्रेड डेज़ में आपका nvs का नोटिफिकेशन आ जाएगा, तो वही हंड्रेड डेज़ होते हुए ही नोटिफिकेशन आ गया, ठीक है। तो मैंने तभी ही एक बैच डाल दिया था nvs का, ठीक। तो अगर आप चाहो तो वो बैच ज्वाइन कर सकते हो, अगर ज्वाइन करना चाहते हो, ठीक। तो बेसिकली मेन बात यह है कि अगर आप बिल्कुल ही लो लेवल पे हो तो आपको काफ़ी टाइम चाहिए प्रिपरेशन के लिए, या फिर आपको बहुत ज़्यादा टाइम अब देना पड़ेगा एग्ज़ाम के लिए, क्योंकि बाईस जुलाई लास्ट डेट है एग्ज़ाम फॉर्म फिल करने की, और कम से कम एक दो महीने या फिर आज से ही मानो तो तीन महीने के अंदर आपका एग्ज़ाम हो सकता है, क्योंकि वो ज़्यादा टाइम नहीं देते नोटिफिकेशन आउट करने के बाद, ठीक है। बाईस तारीख के बाद आपको ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा, ठीक। वो लोग ज़्यादा टाइम नहीं देते कि आप छः छः महीने आपका पेपर नहीं हो रहा है, ऐसा उसमें कुछ भी नहीं होता है, उसमें प्रोसेस फास्ट है, जल्द से जल्द सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा। कोरोना की वजह से पहले लेट हुआ था, वरना उतना टाइम भी उसमें नहीं लगता, ठीक है। अगर आप फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन कर पा रहे हो that means आप अच्छे लेवल पे हो, थोड़ी सी और तैयारी कर लो, कोई दिक्कत नहीं, आराम से हो जाएगा। बट सिलेक्टिव तैयारी करना, ये नहीं कि सब कुछ लेके बैठ गए, टोटल सिलेबस डिस्कस करने लग गए, ठीक है, वो चीज़ें नहीं करनी। और अगर इतना कर पा रहे हो तो बहुत ही अच्छी बात है, फिर तो थोड़ा बहुत आपको रिफ्रेशमेंट लेना पड़ेगा, ये टॉपिक्स देखने पड़ेंगे कि जो जो टॉपिक्स मेरे को नहीं आते वो मैं कैसे प्रिपेयर करूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि nvs से रिलेटेड वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहेंगी आगे से, पहले से भी मिलती आ रही हैं। और जल्दी मैं इस चैनल पर एक वीडियो बनाऊंगी जिसमें हम साइड बुक्स, मतलब जो भी हमें बुक्स प्रीफर करनी है इस एग्ज़ाम के लिए, वो आपको मिल जाएंगी। अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो इस चैनल पर आपको टोटल बता दिया जाएगा कि आपको क्या-क्या बुक्स फॉलो करनी है, क्या-क्या आपकी स्ट्रेटजी होनी चाहिए। टाइम टू टाइम आपको वीडियोस मिलती रहेंगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर देना अपने फ्रेंड सर्कल में, और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना ताकि वीडियोस जो भी आएंगी आपको नोटिफिकेशन उनका मिलता रहे। डेली रात को आठ बजे एक वीडियो अपलोड होती है। कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि मैं नहीं कर पाती हूँ because time की वजह से, लेकिन डेली ही आती है वो वीडियो, कभी-कभी नहीं हो पाता, ठीक है। तो आप उस वीडियो को भी ज़रूर देखें क्योंकि वो आपको एग्ज़ाम में ज़रूर हेल्पफुल होगी, ठीक है। चाहे आप कोई सा भी TGT PGT exam दें, आपको वहाँ पर उस वीडियो से हेल्प ज़रूर मिलेगी, ठीक है।